गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू ब्रोकली की बहुत ही मसालेदार चटपटी सब्जी। इस सब्जी को बनाने का जो है ना तरीका बहुत ही सिंपल है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा लजीज ये सब्जी बन करके तैयार होगी। तो आप लोग पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन और सब्जी बनाने का तरीका बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले एक बर्तन गर्म होने के लिए रख दीजिए और उसमें ऐड करेंगे एक चम्मच ऑयल। आप किसी भी कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हैं, मैंने यहाँ पर सरसों के तेल का यूज़ किया है। तेल गर्म हो जाए तो यहाँ पर हम लोग आलू फ्राई करेंगे। तो मैंने दो आलू को जो है ना छिलका उतार करके और छोटे छोटे पीस में डिवाइड किया है। आलू की क्वांटिटी कम ज़्यादा किया जा सकता है। तीन चार मिनट फ्राई करने के बाद आप देखोगे कि आलू का कलर हल्का सा चेंज हो गया और आलू के ऊपर काफ़ी क्रिस्प आ गया है। तो आप इसे ऑयल से बाहर निकाल करके रख लेंगे। आलू रखने के बाद इस तरीके से हम लोग ब्रोकली को भी फ्राई कर लेंगे। तो ब्रोकली की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और आपके सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाती है, क्योंकि ब्रोकली में बहुत ज़्यादा पोषक तत्व तो पाए जाते हैं। जो लोग नॉनवेज वगैरह नहीं खाते हैं वो लोग ब्रोकली का यूज़ ज़रूर करें। जैसे आप पनीर का यूज़ करते हैं वैसे ही ब्रोकली का यूज़ करिए, आपके सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और सारे पोषक तत्व आपको मिल जाते हैं। तो ब्रोकली भी हमारी फ्राई हो गई है, इसे भी मैंने ऑयल से बाहर निकाला है। ऑयल काफ़ी ज़्यादा लग रहा है तो मैंने थोड़ा सा कम कर दिया है। और अब हम इसमें ग्रेवी के लिए मसाला रेडी करेंगे। तो मैंने यहाँ पर लिया हुआ है प्याज, दो प्याज को मैंने यहाँ पर कट करके तैयार किया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर हम लोग लहसुन और अदरक ऐड करेंगे। दोनों चीज़ को हम लोग पहले मिक्स करेंगे थोड़ी देर तक, लगभग एक से डेढ़ मिनट तक, जब तक कि सॉफ्ट ना हो जाए। तो इस सारे प्रोसेस को करते समय गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है। तो आप देख पा रहे हो कि प्याज हल्का सा सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पर दो टमाटर को वॉश करके और बड़े-बड़े टुकड़े में चॉप किया है। टमाटर का साइज़ थोड़ा सा मेरा बड़ा था, तो आप उस हिसाब से बड़ा छोटा जैसा हो उस हिसाब से टमाटर लीजिएगा। मिक्स करेंगे और दो मिनट तक और पका लेते हैं, यानी चार से पाँच मिनट के बीच में आप देखोगे कि टमाटर भी बढ़िया से सॉफ्ट हो गया है और जो है ना फिर आपका ये रेडी हो जाता है मसाला। तो गैस का फ्लेम आपको ऑफ़ करने की ज़रूरत होती है। गैस का फ्लेम ऑफ़ करिए और इसे दस से बारह मिनट ठंडा होने के लिए रख दीजिए, यानी एकदम ठंडा हो जाना चाहिए। उसके बाद इसे ग्राइंड करके पेस्ट बना लेंगे। तो वापस मैंने उसी बर्तन को रखा हुआ है और अब हम लोग इसमें सब्जी बनाना शुरू करेंगे। तो जो तेल मैंने निकाल करके रख लिया था सरसों का, उसे मैं वापस डाल देती हूँ। थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर और तेल डाल देंगे। तो सरसों के तेल में बहुत ही टेस्टी लगती है सब्जी। बाकी आप किसी भी कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हो। ऑयल गर्म होने के बाद मैंने एक चम्मच जीरा डाला है। अच्छी तरह से जीरा क्रैश हो जाना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर दो तेज़पत्ता भी डाल देंगे। अगर आप कोई खड़े मसाला वगैरह डालना चाहते हो तो आप वो भी डाल सकते हो। वो आप पे डिपेंड करता है कि आप किन किन मसालों का फ्लेवर चाहते हैं। गैस का फ्लेम लो रखेंगे। ऐड करेंगे एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, कम ज़्यादा किया जा सकता है। साथ में एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे।
इसी के साथ यहाँ पर हम लोग ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो आप इस तरीके से अगर सब्ज़ी बनाते हो तो बहुत ही टेस्टी आपकी सब्ज़ी बन करके तैयार होती है। साथ में यहाँ पर हम लोग गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर आधा चम्मच लिया है, मैंने साहूजी गरम मसाला लिया है, आप किसी भी गरम मसाले का यूज़ कर सकते हैं। मसाला जल रहा है तो थोड़ा सा पानी डाल दीजिए ताकि मसाला जले नहीं। उसके बाद हम लोग यहाँ पर डालेंगे मसाला, जो हमने इससे पहले प्याज टमाटर वगैरह सॉफ्ट किया था ना, उसी को मैंने रेडी करके पेस्ट बनाया है ग्राइंड करके, तो उसी को ऐड किया है मैंने और मिक्स कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा पानी डाल देंगे क्योंकि ग्राइंडिंग जार में काफ़ी सारा मसाला लगा हुआ था। मिक्स करिए इसे और उसके बाद जो है ना गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे हम लोग और ढक करके मसाले को पका लेते हैं। तो तीन से चार मिनट के लिए ढक दीजिए और गैस का फ्लेम लो रखिएगा। बीच बीच में एक दो बार आप चेक कर सकते हैं, मिक्स कर सकते हैं कि जल तो नहीं रहा है। ओके, तो लगभग चार मिनट का टाइम हो रहा है। आइए अब चेक करते हैं हम लोग। तो आप देख पा रहे हो मसाले का कलर काफ़ी चेंज हो गया है। एक्स्ट्रा जो जूस और पानी हमने यूज़ किया था वो निकल गया है और काफ़ी अलग-अलग दिख रहा है। ओके, तो अब हमारा ये मसाला तैयार हो चुका है। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे आलू और ब्रोकली जो हमने फ्राई करके रखा हुआ था। तो इसे मिक्स करिए दो तीन मिनट तक, या फिर आप इससे ज़्यादा भी मिक्स करके पका सकते हैं। आप जितना जो है पकाएंगे ना मसाले को, उतना ज़्यादा सब्जी का टेस्ट आता है। तो लगभग मैंने यहाँ पर चार पाँच मिनट तक पकाया है। उसके बाद आप कलर देख पा रहे हो कि बहुत ही प्यारा सा कलर दिख रहा है। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी कम ज़्यादा किया जा सकता है, जितना आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी डालिए। थोड़ा सा धनिया डाल दीजिए और पहले मैं इसे मिक्स कर देती हूँ। उसके बाद फिर हमें नमक वगैरह यूज़ करना है। तो मिक्स करने के बाद यहाँ पर इतना ग्रेवी मुझे चाहिए सब्जी में अपने। तो आलू और ब्रोकली पका है तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। एक चम्मच नमक ऐड करेंगे, आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। नमक डालने के बाद फिर से मिक्स कर दीजिए, कैप लगाइए और तीन से चार मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद आप देखोगे कि ये सब्जी आपकी पक करके तैयार हो चुकी है। बहुत ही प्यारा सा कलर और बहुत ही ज़्यादा खुशबू आ रही है सब्जी की। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और गर्मा गर्म इसे हम लोग सर्व करेंगे। रोटी, पूड़ी, पराठा, चावल किसी के भी साथ आप सर्व कर सकते हैं। सभी के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो आप एक बार इस सब्जी को अपने घर पे बना करके ट्राई ज़रूर करिएगा और उसके बाद मुझे comment करके comment बॉक्स में बताइएगा आज की recipe आप लोगों को कैसी लगी।